क्रोना महमारी के दौरान जिन छोटे वेपसाईयों का कारोबार ठप हो गया था उन्हें परधानमंत्री मुद्रा योजना से अपने कारोबार को फिर से शुरू करने में काफी मदद मिली है हिमाचर प्रदेश में भी इस योजना का काफी लोगों ने लाब उठाया है शिम्नाजिली के रामपूर भुशैर में किताबों के दुकान चला रहे वेपसाई अनिल बंसल को भी इस महमारी के दौर में इस योजना से काफी मदद मिली है अनिल बंसल ने बताया कि लॉगडाउन के दुरान स्कूल बंध होने के चलते उनके किताबों की दुकान का वेबसाय भी ठप हो गया था लेकिन मुद्रा योजना का सदुप्यों करते हुए उन्होंने ना केवल अपने वेबसायों को बढ़ाया बलकि आसपास के क्षेत्रों के लोगों को भी रोजगार मोहिया करवाया है बंसल बुक डिपो में काम कर रहे लोगों ने बताया कि लॉकडाउन के चलते उन्हें बिरोजगारी का सामना करना पड़ा लेकिन अब उन्हें घर द्वार पर ही रोजगार उपलब्ध होने से रोजी रोटी चलाने के लिए अच्छा पैसा मिल रहा है रामपूर सेंटरल बैंक के शाखा प्रबंधक पंकच कुमार ने बताया कि भारत सरकारदौण आठ अप्रेल 2015 को शुरूर की गई प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की माध्यम से लोगों को अधितम 10 लाक रुपे तक कर असानी से रिण उपलब्ध हो रहा है उन्होंने बताया कि रामपूर में उनके कारेकाल के द्वारान 10 लोगों को इस योजना के तहे तर्रेन दिया गया है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के वारे में मैं ये बताना चाहूंगा कि बारस सरकार के द्वारा 8 अपरेल 2015 को जाड़ी की गई है बहुत ही अच्छी योजना है जिसमें लोग को मैक्सिमम 10 लाक तक रुपे के लोन के प्रधान की जाती है वैसे लोग इस योजना का benefit ले सकते हैं इसमें आपको मैक्सिमम 7 साल का समय दिया जाता है मैक्सिमम रिपेमेंट के लिए इस योजना के वारे में मैं यही कहना चाहूंगा कि आपको गभर्मेंट की तरफ से इसमें guarantee मिल जाती है निश्चित रूप से प्रधान मंतरी मुद्रा योजना के तहत मिलने वाली आर्थिक मदद से ऐसी लोगों की सपने साकार हो रहे हैं जो क्रोना महमारी के दौर में बेरोजगार हुए थे डीडी न्यूज के लिए रामपूर से बिशेश्चर नेगी की रिपोर्ट